अंतर्राष्ट्रीय जीव विविधता दिवस, इंटरनेशनल बायोडाइवर्सिटी डे, आज दुनिया में मना रहे। इस साल चाइना में इंटरनेशनल बायोडाइवर्सिटी कन्वेंशन भी, कॉप भी होगा। भारत एक विशेष स्थिति में है। भारत के पास दुनिया के भूमि का केवल ढाई फीसदी है। दुनिया में जितनी बारिश होती है उसका केवल चार फीसदी बारिश भारत में होता है। लेकिन भारत की आबादी दुनिया की अठारह फीसदी है और पशुओं की आबादी भी अठारह फीसदी है। दोनों को पानी भी लगता है, ज़मीन भी लगती है, खाद्य भी लगता है। तो इतना सब होने के बावजूद भी दुनिया की आठ परसेंट बायोडाइवर्सिटी, जीव विविधता आज भारत में है। और इसलिए आपने देखा है दुनिया के सत्तर फीसदी एशियाटिक लायन भारत में है, दुनिया के सत्तर फीसदी एशियाटिक टाइगर्स, दुनिया के सत्तर फीसदी टाइगर्स भारत में है। और उसके साथ साथ तीस हज़ार से ज़्यादा हाथी है, तीन हज़ार से ज़्यादा एक सिंगी गेंडे है। तो ये भारत का वैभव है। इकोलॉजी हमारे संस्कृति का हिस्सा है। हम प्राणी, पक्षी, फूल, फल, वनस्पति, मनुष्य, ये सब एक साथ जीते हैं और एक साथ बढ़ते हैं, यही मानते हैं, ये हमारी धारणा है। आज इस साल भारत दो सम्मेलनों का अध्यक्ष है, यूएनसीसीडी जमीन के बारे में, बंजर जमीन को उपयोगी बनाने में, और दूसरा कंजर्वेशन ऑफ माइग्रेटरी बर्ड्स। तो इन दोनों के अध्यक्ष के नाते हमने टारगेट्स लिए हैं। छब-, दो करोड़ साठ लाख हेक्टर्स आने वाले दस साल में हम रिस्टोर करेंगे, क्योंकि ज़मीन को रिस्टोर करना ही ज़मीन से पर्यावरण के विषयों में भी नए सॉल्यूशन लाना है, वही हम करेंगे और इसी के लिए सबको बधाई।